नमो नारायन मित्रो कैसे हैं आप सब? मुझे उमीद है आप सब ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, एबं मजे में होंगे दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ कि W नाम वाले जातक एबं C नाम वाले जातक यदी साधी करते हैं तो आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तो यदी आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना है एबं वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है उसके बाद वीडियो को ध्यान से सुनना है तो आईए अब वीडियो की सुरुवात करते हैं मित्रो डबलू नाम वाले जातक एबं सी नाम वाले जातक यदी किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में एक शमानता की कमी बहुत जयादा होती है इस नाम के जो जातक होते हैं वो अपने अपने जीवन में एक दूसरे से अलग एक दूसरे से भिन होते हैं इन दोनों की अपने अपने जीवन में जो भी आपसिकताई एं होती है जो भी जरूरते होती है वो एक दूसरे से अलग एक दूसरे से भिन होती है इस नाम के जो जातक होते हैं वो अपने अपने जीवन में अपने अपने द्रश्टी कोन को अपने अपने विचार को बहुत जयादा महत्तु देते हैं एबम कभी भी अपने जीवन में अपने विचारों के सामने में किसी और इनसान की बातों को, किसी और इनसान के विचारों को बिल्कुल भी नहीं सुनते हैं। एबम ऐसे समय में आप दोनों के बीच में जो बंधन बनता है, उसमें आपसी तनाब, आपसी मन मुटाब बहुत जयादा होता है। हमेशा अपने जीवन में बदलाब करना, परिवर्तन करना बहुत जयादा पसंद करते हैं। लेकिन इसके अलाबा, इस नाम के जो भी जातक होते हैं, वो शुभाब से बहुत जयादा क्रोधी, बहुत जयादा गुस्यल होते हैं। एबम हमेशा अपने जीवन में छोटी मोटी बातों पर बहुत जयादा क्रोध, बहुत जयादा गुस्सा करते हैं। एबम ऐसे समय में आप दोनों के बीच में जो बंधन बनता है, उसमें आपसी तनाब, आपसी मन मुटाब बहुत जयादा होता है। लेकिन इसके अलाब यदि डबलू नामबालों की बात करें, तो डबलू नामबाले जो भी जातक होते हैं, वो बेहद सांत होते हैं, बेहद गंभीर होते हैं। एबम हमेशा अपने जीबन में अपने आने वाले शमय के प्रती बेहद आसावादी होते हैं, हमेशा अपने जीबन में अपने आने वाले शमय से बहुत जयादा उम्मीद, बहुत जयादा आसा करते हैं। मित्रो डबलू नाम वाले dettaट एबम सी नाम वाले dettaट इन दोनों के बारे में इतनी बातें जानने के बाद यदि हम ये जाननाचाहें कि आपको शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तों आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो सामानने रहेगा नजयादा मजबूत नजयादा खराब दोस्तों मुझे उमीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में वाइटी पुरुसोत्तम को आपने सबस्क्राइब कर दिया होगा एबम वीडियो के नीचे में अपने इस्ट देवता का नाम आप अब इस से कमेंट कर दे एबम वीडियो हर जगह से यर कर दे तो हम सम मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद